दोस्तों, Bollywood एक्ट्रेस Esha Gupta अपने बोल्डनेस की वजह से जानी जाती है। Esha Gupta ने कई बेहतरीन फिल्मों में अपने बोल्ड अंदाज से लोगों का दिल जीता है। हालांकि Esha Gupta को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई आश्रम वेब सीरीज से काफ़ी ज़्यादा लोकप्रियता मिली है। इसके अलावा Esha Gupta ने अपनी डेब्यू फिल्म में ही बोल्डनेस का ज़बरदस्त तड़का लगाकर फैंस का दिल जीता और Esha Gupta ने इसके बाद एक से बढ़कर एक बोल्ड सीन वाली फिल्मों में काम किया। इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको Esha Gupta की उन फिल्मों और वेब सीरीज़ के बारे में बताने वाले हैं जिसमें उन्होंने बोल्डनेस की सारी हदें पार कर दी थी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। aashram 3. दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर बात करते हैं aashram 3 की, जिसमें Esha Gupta ने कई बोल्ड सीन दिए। इस वेब सीरीज में Esha Gupta की एक्टिंग को लोगों ने खूब पसंद किया। इतना ही नहीं, उनके बोल्ड अंदाज को देखकर लोग उनके दीवाने हो गए हैं। और तो और इस वेब सीरीज का बोल्ड सीन उस समय सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था और अक्सर वायरल होता रहता है। Jannat 2. साल 2012 में रिलीज हुई फिल्म Jannat 2 से Esha Gupta ने Bollywood में डेब्यू किया था। इस फिल्म में Esha Gupta के साथ इमरान हाशमी भी नजर आए थे। इमरान हाशमी Bollywood के किसर के नाम से जाने जाते हैं। दरअसल ये काफ़ी रोमांटिक अभिनेता माने जाते हैं और Jannat 2 में इमरान हाशमी ने Esha Gupta के साथ काफ़ी ज़्यादा रोमांस किया था। इस फिल्म में इमरान हाशमी और Esha Gupta के बीच कई किसिंग सीन देखे गए थे जो लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे। राज 3. Jannat 2 के बाद फिल्म राज 3 आई थी। वह फिल्म भी इस साल यानी साल 2012 में ही रिलीज हुई थी और खबर तो ये भी है कि फिल्म राज 3 में भी इमरान हाशमी और Esha Gupta नजर आए थे और इन दोनों सितारों ने फिल्म राज 3 में कई बोल्ड सीन दिए थे। दरअसल राज 3 हॉरर फिल्म है और इस फिल्म में इमरान हाशमी और Esha Gupta के बीच कई इंटीमेट सीन देखने को मिले हैं। chakravyuh. साल 2012 में फिल्म chakravyuh भी रिलीज हुई थी और इस फिल्म में Esha Gupta नजर आई थी। हालांकि इस फिल्म में Esha Gupta के साथ मेन लीड में अर्जुन रामपाल नजर आए थे। फिल्म chakravyuh में अर्जुन रामपाल और Esha Gupta के बीच कई इंटीमेट सीन देखने को मिले थे, जिसको देखकर फैंस इनके दीवाने हो गए थे। इस फिल्म ने तो बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं किया था, लेकिन इस फिल्म में Esha Gupta और अर्जुन रामपाल का इंटीमेट सीन लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। इतना ही नहीं, इन दोनों के कई इंटीमेट सीन की क्लिप अभी भी सोशल मीडिया पर वायरल होती हुई नजर आती है। तो दोस्तों, क्या आपने इन फिल्मों को देखा है? आप हमें कमेंट बॉक्स में यस और नो लिखकर ज़रूर बताएं।